नमस्कार बच्चों अगर आगशक्ता हुई तो हम दुबारा से रिपीट भी करेंगे उनको लेकिन उससे पहले उसके आगे के भागपो पढ़ना सुरू करते हैं जैसा कि मैंने बताया था कि इन नगरों की विशेष्टाएं हैं कि इनको पहले प्लानिंग के दुबारा बनाया जाता था पहले इनको योजना बनाया जाती थी फिर नगरों को बसाया जाता था उसी योजना का एक भाग है उन बड़े बड़े नगरों का एक दूसरा भाग यानि नगर और उसके एक तरफ क्या होते थे दुर्ग होते थे अगर अपने परतेक सिंदु घटी जो सब्वेता है उसके लगबग परतेक नगर में कैसी विवस्था मिलेगी आपको एक तरफ नगर होगा और दूसरी तरफ एक दुर्ग बना हुआ होगा दुर्ग, फॉल्ड, ठीक है इस परकार के सरंचनाई हमें सभी नगरों में मिलती है एक तरफ नगर है जिसकी विवस्थाओं के बारे में जिनकी विशेस्थाओं के बारे में हमने पढ़ा है चाहे वो हडपा नगर है, चाहे वह है, मोहन जोदलू है ये दो मुखे नगर हैं, इसलिए इनके विशेस कर नाम आते हैं और सबसे पहले खोजबी लगबग इन्ही नगरों की हुई थी बड़े स्तरपा लेकिन हम परते एक नगर में ऐसा देख सकते हैं कि एक तरफ आपको नगर मिलेगा, एक तरफ दुर्ग या फोर्ट मिलेगा अब सबसे पहले बात करते हैं हडपा, सहर के दुर्ग के ये सरेचना आपको समझ में आगी होगी एक तरफ नगर, एक तरफ दुर्ग अब अपने जो मैनली पढ़ रहे हैं, वो सिर्फ दुर्ग के बारे में पढ़े हैं नगरों की विशेस्ताओं के बारे में हमने कल पढ़ा था दुर्ग देखिए दुर्गों के इंतरगत क्या है, हडपा के अंदर जो दुर्ग मिला है, वो एक धवसा अउसेस है, धवसा शेस कहने का अशे, वो धवस कुआ अउसेस मातर है धवस का मतलब क्या होता है, जो टाइम टू टाइम क्या है शिन होता गया है, उसमें क्या है, नश्ट होते हैं है जो सरंचनाई है वो लगातार नश्ट होती रही है लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो दुर्ग के साधान सी बात है दुर्ग के चारों और हमें प्राचीर मिलेगी प्राचीर का मतलब जो चारों तरफ से उस दुर्ग की सुरक्षा करने वाली दिवार होती है उसको प्राचीर कहते है नेक्स्ट अपने को क्या मिलेगा इस दुर्ग के हर थोड़ी-थोड़ी दूरी पर मिनारे मिलेगी थोड़ी-थोड़ी दूरी पर क्या मिलेगी मिनारे मिलेगी और इन मिनारों के अलावा स्थान स्थान पर क्या है दुर्ग के अंदर दर्वाजे हैं जो साइद आने जाने के लिए परियोग में किये जाते होंगे मिनारे हैं इसके अलावा दर्वाजे हैं दुर्ग के ठीक है अब जब ये मिनारे मिली हैं तो अपने इसकी सरंचना के बार में भी पढ़ लेते हैं कि इसकी लंबाई चोड़ाई क्या है तो यह जो दुर्ग है इसकी लंबाई जो है वो 460 गज लंबाई वाला दुर्ग है कौन से स्थान की बात हो रही है अपने हडपा की हडपा के अंदर जो गड़ मिला है गड़ी मिली है छोटा दुर्ग मिला है ठीक है छोटा दुर्ग है तो उसकी लंबाई कितनी बताई गई यह 460 गज और चोड़ाई है इसकी 215 गज 215 गज चोड़ाई याद रखशकते हो तो अवश्य याद रखेए लगिन इतनी महत्वण आवश्यक्ता नहीं है उन्चाई इसकी जो है वो लगभग कितनी है उन्चाई इस आम तोर पर बहां पर दुर्गों की उन्चाई इसी अनुपात में मिलती है 40 से 50 फिट इसकी उन्चाई रही होगी ठीक है क्योंकि लंबाई चोड़ाई का तो परिमाप हमने फिते के दवारा निकाल लिया लेकिन जो उन्चाई है उस दुर्ग की वह है तो क्या है धवंस होती रही है अलगातार उपर सब्वेताईं बसती रही है या उपर अलग परकार के उसके बाद भी जो नगर बसते रहे हैं उसके कारण इसकी एक्जिक्ट उन्चाई जो है वो हमें नहीं मालूम है लेकिन पूरा तप्तो वेताओं के अनुशार क्या है इसको 40-50 पिट उन्चावता यागा एक बार फिर से समझ लीजिएगा परतेक नगर है उसके एक तरफ दुर्ग बनाया जाता था परतेक सहर में एक तरफ नगर होता था वेपारिक नगर जो और दूसरी तरफ दुर्ग होता था साइद यह माराजाओं के लिए होता था या वहां के इसासकों के लिए होता हो य और एक तरफ छोटा दूर्ग है। ठीक है? अपने पढ़ रहे हैं किसके बारे में? हडपा की नगर के बारे है। हडपा जो नगर है, उसकी विशेषता हैं क्या क्या थी? एक तो मिनारे हैं। ठीक है? आम तोर पर दूर्गों पर होती है, लेकिन अपने पहुत पीछे समय की तब इसके यह में तब रह नारे हैं, स्थान स्थान dista पर दरवाजे बने हुए हैं इसके अलावा यह जो दुर्ग मिला है वह स्तितिय में मिला है, धौशा अवशेश स्तिति रहा है यानि धाउश हो चुका है लेकिन इसके कुछ अवशेस मिले हैं जिनको जोड़कर इत्या नेक्स्ट यह यहां पर लिख देता हूं लगातार चार सो साथ गज लंबाई वाला दूद है दो सो पंदरा गज चोडाई है इसकी और चालिस से पचास फिट उन्चाई की कलपना किये गई है ठीक है कालपने क्योंकि अगजेक्ट अपने नहीं बता सकते हैं यह इस प्रकार की सरंचला वाला क्या है दुर्ग था हडपा नगर के अंदर हमें कहां पर कब मिला था 1921 के अंदर किसके द्वारा खोज किये गई द्याराम साहनी के द्वारा खोज की गई और कहां पर है मौंट गॉ कहां पंजाब परांत पाकिस्तान ये चीज़ें आपको याद रखनी है अवश्य याद रखनी है ठीक है नेक्स्ट अगर अपने इस दुर्ग की बात करें तो स्थान स्थान पर मिनारे हैं परवेश द्वारा ये मैं बता चुका हूँ आपको लेकिन इस दुर्ग के अंद से महत्वण जो है वो क्या है एक बंडा गार है क्या मिला है बंडा गार या जिसको आप क्या कह सकते हो स्टोर हाउस ठीक है यानि या बंडार ग्रह बंडार ग्रह ठीक है यानि उस समय सायद इस समयजना वाले या बंडा गार जिसको नाम दिया गया है पुरा तत्वेताओं की दुआरा उसमें यह अपना अनाज या व्यापारिक वस्तूओं को क्या करते थे स्टोर करके रखते थे भंडार करके रखते थे जैसे कि आजकल भी अपने व्यापारियों को देखते हैं वो मैनुफेक्चर चिजों को या त्यार माल को क्या करते हैं अपने यहाँ पर स्टोर करके र जी है जिसका नाम क्या दिया गया भंडागार या स्टोर हाउस उसके इंतरगते अन्मान लगाए जाता है कि में जो अन्मान होगा बुद्ध क्या रहेगा कि अनाज को स्टोर किया जाता था या अन्य वेपारी वस्तमों को भी स्टोर किया जा सकता होगा नेक्स्ट अगर बात करें, अभी हम इसी बंडागार की, तो दुर्ग तो आपको समझ में आई गया हुआ सरंचना, अपने बंडागार की सरंचना को समझ लेते हैं, ठीक है, अब जो ये बंडागार मिला है, आम तोर पर आपने कोई स्टोर हाउस देखा होगा, तो उस परका पंक्तियां बनाई हुई, और उन पंक्तियों में क्या-क्या बनाए गये हैं, एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छै, एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छै, एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छै, ठीक है, छै परकार, ये सोरी, छै-छै क्या बनाए गये हैं, कमरे बनाए गये rooms ठीक है एक दूसरे के सामने इस परकार से कतार से 6-6 कमरे बनाए गए है ठीक है यानि अलग-अलग उनको कमरों में बाटा गए है दो पंक्तियों कदर मिले है या इसको कह सकते हैं एक भवन की या दुकान टाइप में इसका निर्मान किया गए है ठीक है दर्वाजे रुखते तैन के एक दूसरे के सामने बना दिया पहली चीज समझ में आगी इसके अलावा दोनों पंक्तियों के बीच में क्या है एक बड़ा चोड़ा मारग रखा गया है किस काम आता होगा चोड़ा मारग देखिए जैसा कि हमने पढ़ाए कि ये क्या है एक स्टोर हाउस है अगर मालीजी कमरा नंबर 6 से हमें कोई चीज लेके जानी है तो हमें रास्ता तो चाहिए ना ऐसा तो है नहीं कि एक भंडार गरह बना दिया और उसके कोई रास्ता है यह नहीं ठीक है तो आने जाने के लिए वहान को रास्ता तो चाहिए ही चाहिए तो इसलिए क्या है बीच में एक मध्य में चोड़ा मारग रखा गया है ताकि असानी से एक बार में यह दो या तीन उनकी जो बेल गाड़ियां होते थी या जो भी उनके वहान होते थे उनको निकाला जा सके लोड कर गए ठीक है ड्लोडिंग या अनलोडिंग के लिए यह रास्ता रखा गया था यह भवन क्या काम आता था अनाज या वापारिक वस्तों को संगठित करने के लिए इसके अलावा इन भंडागारों के से थोड़ी दूर पर अठारा बड़े बड़े गोला कार चबूत्रे मिले हैं चबूत्रे समझते हों कबूत्रों को दाना डालने के लिए एक चोकी बनाई जाती है आज कल आपने देखा होगा इस परकार की सरंचना के क्या मिले हैं चबूत्रे मिले हैं बड़े बड़े एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नो दस क्यारा पार जो भी है संख्या कितनी हैं चबूत्रों की अठार ठीक है अब ये चबूत्रे किस काम आते होंगे कोई भी चीज बिना यूज के तो बनाई नहीं उन्होंने क्योंकि योजना बद तरीके से बनाई है तो किसी चीज को ऐसे तो बेकार में तो बनाएंगे नहीं ये चबूत्रे काम किसलिए ले जात इन चबूत्रों के बीच में एक एक छेद रखा जाता था क्या क्या रखा जाता था एक एक छेद इन चबूत्रों के मध्धे रख दिया जाता था और अनुमान लगाया जाता है कि ये चबूत्रे अनाज को पीसने के लिए उप्योग में लिये जाते थे इन चबूत्रों का इस्तेमाल kis लिए किया जाता था, आनाज को पीसने के लिए इन चबूत्रों का इस्तेमाल करते थे क्या क्या आगया, एक भंडागार है, किसके अंदर है यह दुर्ग के अंदर है ठीक है अपने नगर को के बारे में पहले पढ़ चुके हैं आज अपने दुर्ग के बारे में पढ़ रहे हैं तो दुर्ग के अंदर एक मुखे इमारत मिली है जिसका नाम क्या दिया गया भंडागार या स्टोर हाउस क्या थे छेच्छे कमरे बनाए गए बीच में चोड़ा रास्ता और उनके थोड़ी सी दूरी पर क्या बनाए गए है अठारा चुबूत्रे जिनके मध्ध क्या है छेद है अनाज को पीसने के लिए खीक है और फिर उसके बाद एक तरफ क्या बना दिये गए साथ-साथ कमरे बना दिये गए यह कमरे किसलिए है यह कमरे अनुमानत है सर्मिकों यहां दिखाई दे रहा होगा इदर देख लेते हैं सर्मिकों के घर के रुप में इनका अनुमान लगाया जाता है अनुमानत है सर्मिकों के घरिया कमरे रहे होगे ठीक है चलिए यह है तो हो गया कौन सी जिगे की बात है यह हडपा नगर के दुर्ग की बात है दुर्ग के बारे में हमने पढ़ा ठीक है पंक्तियों वाले कमरे में बंटा हुआ है और वहां पर अनाज को स्टोर करके रखा जाता था वगेरे वगेरे हमने समझ लिया है अनुमान गरता हूं या कल्पनिक चीजों को भी क्या है उन्होंने या कल्पना मातर से उन्होंने इस स्रंचना को एक जीवित रूप परधा किया है पूरा ततव वेताओं ने तो आपके समझ में आ गया होगा इसी उमीद के साथ अपने पढ़ते हैं मोहन जूद्लो के दुर्ग के बारे में जो और भी ज्यादा महत्तोपॉण है मोहन जूद्लो वहां का मुख्य नगरों में से एक है बड़े नगरों में से एक है वही सेम कंडिसन रहेगी एक तरफ नगर रहेगा एक तरफ दुर्ग रहेगा इस दुर्ग की एक अन्य विशेष्टा यह है यानि हडपा वाले दुर्ग से इसको अलग करने वाला पहला जो कारण मिलता है वो कारण क्या है क्रीतरिम पहाडी क्या है क्रीतरिम पहाडी एक artificial structure बनाया गया पहाडी के नुमा एक चीज बनाये गई ठीक है ताकि दुर्ग क्या हो उंचा हो क्या हो उंचा हो क्रीतरिम पहाडी बनाये गई उसके उपर दुर्ग को स्थाफित किया जासके ठीक है हो सकता है बार्ड के पानी से बचाने के लिए या अन्य आपदाओं से बचाने के लिए आकर्मन से बचाने के लिए इसका क्या है उन्चाई बढ़ाएगा ठीक है, वही सेम चीजे मिलेंगी, मिनारे होंगी, थोड़ी थोड़ी दूर पर, दरवाजे भी होंगी, अवश्यी बात है, ठीक है, आना जाना रहता ही है, बंद तो होके रहेंगे नि, तो मिनारों को क्या है, भगना आउशेश मिले हैं, भगना आउशेश, भगना आउशे लगाया जा सकता है कि मेनारों वाली सनचनाई जो है वो सल्तनत काल में नहीं या मुगल काल से शुरूर नहीं हुई थी बहुत पहले समय से ही भारत में ये इस परकार के सनचनाई विद्देमान थी जैसा कि हमने एक ड्रेनेज सिस्टम के बारे में पढ़ा था जनलिकास अठावधी में अपनाया था यानि 1700 से 1800 के मध्ये वहाँ पर अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम का चलन हुआ था लेकिन भारत उसमें क्या है सबसे अगणनी रहा है इस परकार का ड्रेनेज सिस्टम भारत ने कब बना लिया भारत ने 26 से 1900 इसापुरो या बिफोर क्रा इस्ट या 20 स्तापित कर लिया था तो बहुत सी चीजें हैं जैसा कि मैंने इस चेप्टर के स्टार्टिक में बताया था कि एक फ्रेंक्फर्ट नामक जो फिलोसफर थे उन्होंने इस सब्वेता की खोज के बाद कहा था कि भारत क्या है यूरोप को आईना दिखा सकता है इ इसलिए फिर भी नेक्स्ट अपने टोपिक पे जलते हैं किसके उपर अपने बढ़ रहे थे मोहन जोद्रो के दुर्ग के बारे में करित्रिम पाहडी के उपर बनाया गया ताकि आकर्मन के समय या बाड़ के समय बचा जा सके मिनारों के भगना उशेष मिले हैं यानि मिना इसलिए एक अच्छी शुदर्ड तरीके से बनाए गई थी इसलिए हमें मिली है तो इसको आगे बढ़ते हैं मिनारे में आपको समझ में आगी होगी नेक्स्ट बात करते हैं अपने कि जो ये नगर है या सुरी ये जो दुर्ग बना हुआ है इस दुर्ग के अंदर एक बहुत ही महतवपूर्ण इमारत मिली है क्या है महतवपूर्ण इमारत और इस महतवपूर्ण इमारत का नाव क्या है सनानागार आपने कुम्ब के मेलों के बारे में सुना होगा या बहुत से ऐसे स्थान है जहां पर सामुहिक सनान किया जाता है हिंदु द्रम में बहुत पर्चलन पर है यह चीजें सामुहिक सनान लोग अलग-अलग मानने ताओं के अनुसार क्या है सामुहिक सनान को वाली यह जो परिक्रिया है वो समय समय पर पूरी करते हैं आज की सनातन धरम का यह है एक मुखे भाग है लेकिन इस समय सिंदु घाटी सब्वेता में भी ऐसा हुआ करता था इस बात का अंदाजा यह हमें पता कैसे चलता है मोहंजोदलो के दुरग के अंदर मिला हुआ सनाना गार उसके दौरा हमें इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि हो सकता है वहां पर भी एक spiritual बात के लिए एक group बात बनाया हुआ था एक सामुहिक सनाना गार बनाया गया था ठीके चलिए इसको भी समझ लेते हैं क्या-क्या है इसके अंतर गत्वी ये बनाया गया एक विसाल सनाना का विसाल का मतलब बड़ा क्योंकि समुहिक सनान किया जाता था यहां पर धार्मिक गिरियाई पूरी की जाती थी इस चीजों के बारे में इसाक्षे मिले है इसी लिए इसको धार्मिक किरियाई का नाम दिया गया है हो सकता है लोग टाइम पास के लिए जिसे यूरोपियन कंट्रीज में आज कर क्या है सुमिमिंग पूल बगिरफ बनाया जाते हैं उसके लिए भी बनाया हुआ हो सकता है लेकिन हमें एविडेंस किसके लिए भी ने हैं हमें एविडेंस मिले हैं धार्मिक किरियाई की पूर्ती वाले मिले हैं ठीक है तो चलिए इसके बारे में भी बढ़ते हैं क्या क्या रहेगा इसके अंदरगत इसके इंतरगत क्या है, प्रधान सनान कुंड पूरो पश्चिन तथा दक्षिन में ब्रामदे और उनके पीछे-चोटे-चोटे क्या बने हुए हैं, कम्रे बने हुए हैं पर्धान सनान कुंड है पर्धान सनान कुंड का मतला हो एक special पूल बनाया गया है ठीक है पर्धान सनान कुंड इसके अंदर साइध वो डुबकी लगाते होंगे एक साथ ठीक है अपने धार में करीती रिवाजों की पूर्ती है तो नेक्स जो हमने पढ़ा है वो क्या चीज बढ़ी है इसके बारे में कि इसके जो ये पर्धान सनान कुंड है इसके दक्षिन में क्या बने हो हैं छोटे छोटे कमरे बने हो हैं पूरो इस दिशा को अपने क्या है पूरो मान लेते हैं इस दिशा को पश्चिम मानना पड़ेगा क्योंकि ओविश्ची बात है इल्टा हो गया आपको समझने के लिए हमेशा याद रखना होगा कि पुरव जो होगा वो दाइने हाथ की तरफ होगा और पश्चिम बाएं हाथ की तरफ होगा यह याद रखना है आपको चाहे किसी भी प्रकार की चीजों को आप पढ़ रहे हो दाइने हाथ की तरफ क्या रखिये पूरव को बाएं हाथ की तरफ पश्चिम मुख की तरफ क्या हो जाएगा उत्तर और पाउं की तरफ क्या हो जाएगा दक्षन हमने क्या पढ़ा इसमें पूराव पस्चिम और दक्षिन की तरफ क्या बने हुए है कुछ छोटे छोटे क्या बनाए गए है कमरे बनाए गए है ठीक है दक्षिन में ब्रामदे और उनके पीछे पीछे छोटे छोटे कमरे है ठीक है ये सनानागार हो गया असनानपुंड हो गया मुख्य, ये ब्रामदा हो गया इसका, ब्रामदा, ठीक है, इधर भी, और यहाँ पर क्या बनाए गए है, छोटे छोटे कमरे बनाए गए, सिर्फ तेन दिशाओं में हैं, उत्तर में नहीं है, आपको ये विशेश कर याद रखना है, कि कौन सी दिशा में कमरे नहीं बनाए गए हैं, विशाल सनानागार में, ठीक है, रूम्स इनके लिए त्यार किये गए हैं, कमरे, समझ में आया यहां तक, नेक्स्ट, जो सीजी होंगी, वो है कि, परते एक में पाने की विवस्ता था उपर की और जाने के लिए सीडियां लगती हैं, क्या हर एक कमरे के साथ इन्होंने क्या बनाई हैं, पानी की विवस्ता बनाई हैं, ठीक है, वयवस्ता, और हर एक के साथ क्या बनाई गई हैं, सीडियां बनाई गई हैं, किस लिए, ताकि, ये इतना छोड़ा दिख रहा है, पानी की विवस्ता है, सीडियां बनाई गई हैं, त पूरी लंबाई 45 मेटर और चोड़ाई 33 मेटर है। लंबाई कितनी है? 45 मेटर लंबाई 33 मेटर चोड़ाई ठीक है? तो काफी लंबा या बड़ा बनाया गया इसको इसके मुख्य सनानागार की लंबाई 12 मेटर चोड़ाई 7 मेटर और गहराई 0,5 मेटर है। ये जो गहरा है, गहरा कितना है? 0,5 मेटर या 72 मेटर नहीं, 0,5 मेटर है। कितना मेटर गहराई है इसकी सनानागार की 2.50 या 2.50 मेटर इसके अलावा इसकी लंबाई और चॉडाई कितनी है इसकी लंबाई तो है 12 12 मेटर और इसकी चॉडाई जो रखी गई है वो क्या रखी गई है साथ मींट यानि श्यम एक जो पीश में कुंड बनाया गया है वह भी अथा लंबा जोड़ा है अब क्या किया गया इसको फरस बनाया गया इसका वह पक्की हिंटों का बनाया और राल वगेरे के दोरा इसको क्या किया गया है मजबूत किया चुका है ताकि पानी अंदर ना जा सके ठीक है यानि पानी लगातार पानी का रिशाव नहीं होता रहे इसलिए सीलें से बसने के लिए राल का लेप यूज किया गया है सनानकुंड की सफायूर गंदा पानी ब नाली भी बनाएगी यह दक्षिन भाग इदर है तो इस से क्या है एक है नाली निकलती है जैसा कि मैंने बताया था अंडरग्राउंड बनाते थे तो पटिकाओं के द्वाराइंटों के द्वाराइंट को ढखा गया होगा इसका गंदा पानी बाहर निकालने के लिए गंदग इसके क्या है अपने जो अनुमान लगाया था उसी चीजों के बारे में चार्चा करते हैं कि एक समोही के शन्हान के लिए इस्तेमाल करते होंगे क्यों पता लगा इस बात का या धार्मिक क्यों था ये सारा कारिया इसका पता लगाया है क्योंकि यहां पर कुछ विदिकाई आपने science वंगे देखे होंगे, तो haven करने के लिए एक सरंचना बनाई जाती है, जिसके अंदर haven किया जाता है, इसको क्या बोलते हैं? यगये विदिका, तो यगये विदिकाई बनाई गए है, पूजा पाठ या करमकान जो इनकी किया करते थे, करमकांड नहीं कह सकते, पूजा पाठी कह सकते हैं, करमकांड का अलग तरीका होता है, तो स्थान स्थान पर क्या है, ये वेधिकाएं बनाई गी है, जिससे पता चलता है कि ये सामोईक सनान किसी धार्मिक परियोजन को पूरा करने के लिए होता होगा, ठीक है, और ये भी हम में पता है कि आधुनिक जो हिंदू है, अब के हिंदू है या पहले के हिंदू है, सनातन धरम में लगातार चलता आ रहा है, क्या है, हुली बात किया जाता है, सामोईक रूप से एक धार्मिक सनान की परिस्तलन, क्या है, आधुनिक और पूरातन हिंदू धरम में रही है, तो इस कारण से इसको धार्मिक सनान के संग्या दी गई है, यह क्या है विसाल सनानागार कहां पर मिला है मोहन जोद्रों के अंदर करते हैं, अब सिंदु सबेता की नगरों के सडकों या गलियों की किनारे जो दो-तिन चीजे रह गी थी बता जेता हूं, यह जो सडके बनाई इनके धार्मिक विश्वासों के दोरा भी चलेगा, ठीक है, परकरती प्रेमी थे और परकरती को बचाने का भी कारिय करते थे, परकरती प्रेमी आजकल भोत होते हैं, लेकिन बचाने का कारिय नहीं होता, ठीक है, एवरिवन इस ए एनिमल लवर अंटिल देख, सवड़ बा परोसा ना जाए, ठीक है, पशू या जानवार पुक्षी वगेरे जो भी है, तो यह वास्तो वाले प्रकरती प्रेमी थे, दोनों तरफ पेड़ होते थे, और दोनों सड़कों के दोनों तरफ क्या होती थी, दुकाने वगेरे होती थी, और जो चोराय होते थे वहां पर भ तो होगे परशन्चित होंगे ठीक है आनंदित होंगे अपने घरों में तो खुशी पुरुवक्या है इसका अध्यन कीजिए अगर कोई विश्य या वस्तू इसमें से समझ नहीं आई है तो feel free to use comment box धन्यवाद